इसलिए बना रहा हूँ सर किनके पहले हम ट्राडेशनल सब्स्तिया मनाते थे इसमें कुछ आता नहीं उता सिर जग हमने नोकरी द्लाश की तो नोकरी हासिल नहीं हुई तो मैंने डपार्टमेंट आफ एग्रिकल्चर झेजिट मोकुषमीर का है सिर वहां से मैंने ट्रैनिंग लिए वहां से मैंने एजिकेट किया है फिर मैं मैंने सोचा कि मैंने क्यों मैं क्यों अपनी जमीन की तरफ जाओं तो मैं अपनी तरफ जमीन की तरफ गया तो मैंने आरगनिक सबजी बनाई सिर मैं एक्जॉट्क सबजी ज्यादा तर बनाता हू सर उसमें है क्याप्सिका, ब्रिंजल है, कुकुम्बर है सर, ग्रीन चिलीज है सर, उसमें मैं इन सबजिया, ये सबजिया उगाता हूं सर अच्छा खुर्सिच जी ये बताईए कि आपको मार्केटिंग और दूसरी चीजों में सरकार के कुछ मिदद मिल रही है क्या दिपार्टमेंट ऑफ एग्रिकल्चर से मैंने दाव में एक एक प्यो बनाया है, तीस फार्मर की सर, हम ये आर्गिनिक सबजिया एक जमा इकठा करके, दिपार्टमेंट ऑफ एग्रिकल्चर ने एक रफिजडेटर वैन मया किया है, फैसिल्टेट किया है मुझे, वो सबजि लाल मंडी में लाते है, वहाँ डिपार्टमेंट ऑफ एग्रिकल्चर ने एक आर्गिनिक मंडी बनाई है, तो ये सबजी जो है आर्गिनिक वहाँ बेचते हैं सर, खुर्सिच जी, आपका साहस और समर्पन, ये अपने आप में एक मिसाल है, क्योंकि इतनी पढ़ाई करने के बाद फिर इस तरफ लोटना ये एक जजबा रखता है, जो आपने दिखाया है, वन्ना आदमी उल्जन में रहता है, अब क्या करू, दुनिया क्या कहेगी, फिर लोग कहेंगे इतना क्यों पढ़ा लिखा और ये ही करना था, तो बच्पन से ही कर लेता, वो सब परभा क कि ये बिना अपने अपने जीवन का रास्ता चुना, सच मुझ में बहुत ही इंस्पारिंग है, आप जैसे शिक्षित किसान, जब और अरगिनाइज डंग से काम करेंगे, और करते हैं, तो कैसे परणाम निकलते हैं, ये आज हम देख रहे हैं, आप अपनी कोशिज जारी रखें, आपको आपकी टीम और आपके गाउं के लोगों को बहुत बहुत बधाई